Welcome back on this video. CTET result 2024 declared हो चुका है, घोषित हो चुका है। CTET result ctet.nic.in पर जारी, यह रहा डायरेक्ट लिंक। जी हाँ दोस्तों, एक बिग अपडेट के साथ मैं उपस्थित हूँ। क्या है अपडेट, आइए देखते हैं इस वीडियो में। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर देंगे, ऑल पर क्लिक कर देंगे ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। CTET result 2024 डिक्लेयर्ड हो चुका है और क्या है अपडेट, आइए देखते हैं डिटेल। सीबीएसई ने CTET result जारी कर दिया है। स्टूडेंट, जनवरी सत्र की CTET परीक्षा का रिजल्ट सीबीएसई CTET जनवरी रिजल्ट 2024 आधिकारिक वेबसाइट ctet.nic पर जाकर के या नीचे दिए गए डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET का परिणाम चेक करने के लिए सिर्फ रोल नंबर की जरूरत होगी। सीबीएसई ने 21 जनवरी 2024 को CTET एग्जाम का आयोजन किया था। जी हाँ दोस्तों, सीबीएसई ने CTET का रिजल्ट जारी कर दिया है। स्टूडेंट, जनवरी सत्र के CTET परीक्षा का रिजल्ट सीबीएसई CTET जनवरी 2024 आधिकारिक वेबसाइट ctet.nic पर जाकर या नीचे दिए गए डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का परिणाम चेक करने के लिए सिर्फ रोल नंबर की आपको जरूरत होगी। सीबीएसई ने 21 जनवरी 2024 को CTET एग्जाम आयोजित किया था। लगभग 84% आवेदक परीक्षा के लिए उपस्थित हुए हैं। सीबीएसई CTET के लिए प्रोविजनल आंसर की 7 फरवरी को जारी की गई थी। CTET जनवरी 2024 की मार्कशीट और उम्मीदवारों के योग्यता प्रमाण पत्र भी जल्द ही डिजी लॉकर पर अपलोड किए जाएंगे। CTET का सर्टिफिकेट अब लाइफ टाइम मान्य है। परीक्षा के लिए उपस्थित हुए थे। सीबीएसई CTET के लिए प्रोविजनल आंसर की 7 फरवरी को जारी किया गया था। CTET जनवरी 2024 की मार्कशीट और उम्मीदवारों की योग्यता प्रमाण पत्र भी जल्द ही डिजी लॉकर पर अपलोड किए जाएंगे। CTET का सर्टिफिकेट अब जो है लाइफ टाइम के लिए मान्य है। रिजल्ट कैसे चेक करेंगे वो भी इस वीडियो में है, क्या है आइए देखते हैं। CTET result 2024 इन स्टेप्स को करें चेक। आधिकारिक वेबसाइट ctet.nic पर सबसे पहले आपको जाना है। होम पेज पर उपलब्ध CTET जनवरी रिजल्ट 2024 एक लिंक होगा, उस पर क्लिक करना है। फिर CTET परिणाम डाउनलोड करने के लिए अपना रोल नंबर डालेंगे। CTET का परिणाम स्क्रीन पर आ जाएगा। रिजल्ट डाउनलोड करें और उसका प्रिंट आउट रख लें। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको करके बताऊंगा, तो बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। dot N I C dot in पर आने हैं। जैसे ही आप डालेंगे ओपन पेज होगा और जो पेज है उसे स्क्रॉल करके नीचे आ जाने हैं। नीचे आने के बाद आप देखेंगे कैंडिडेट एक्टिविटी, यहाँ पर आपको मिल जाएगा CTET जनवरी 2024 रिजल्ट, इसे आपको क्लिक करना है। आइए करते हैं। इस प्रकार आप अपने रिजल्ट चेक कर सकते हैं। एक पेज, नया पेज ओपन होगा और उसमें आपको मिल जाएगा सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जनवरी 2024 इंटर Enter your roll number, enter roll number, जैसे ही रोल नंबर यहाँ फिल करेंगे, ठीक है, फिल करने के साथ ही साथ जो है आपका मार्कशीट जो है पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड हो जाएगा, आपका मार्कशीट व्यू हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। हर साल दो बार CTET परीक्षा आयोजित करता है। पहली परीक्षा जुलाई और दूसरी जो है दिसंबर के महीने में आयोजित की जाती है। CTET के पेपर वन में भाग लेने वाले सफल उम्मीदवार कक्षा एक से लेकर के पाँच तक के लिए कहा जाए होने वाली शिक्षक भर्ती के लिए योग्य माने जाएंगे, जबकि पेपर टू जो है में बैठने वाले सफल अभ्यर्थी कक्षा सिक्स टू एट के लिए होने वाली शिक्षक भर्ती के लिए योग्य माने जाएंगे। इस परीक्षा को पास करने वाले परीक्षार्थी देश भर के केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय और आर्मी स्कूलों में शिक्षकों के पद पर नियुक्त के लिए आवेदन कर सकते हैं। होगी कोई रीचेकिंग, सीबीएसई बोर्ड किसी भी स्थिति में CTET का रीटेस्ट नहीं करवाएगा, न ही कोई रीचेकिंग के आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। CTET न्यूनतम अगर अंक की बात की जाए तो CTET परीक्षा को पास करने के लिए किसी भी अभ्यर्थी को न्यूनतम योग्यता अंक हासिल करना आवश्यक है। सामान्य वर्ग के छात्रों को परीक्षा में कम से कम साठ प्रतिशत अंक लाना जरूरी है। वहीं अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के छात्रों के लिए न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंक होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, CTET न्यूनतम अंक जो है कहा जाए कि सामान्य वर्ग के लिए साठ प्रतिशत, वहीं साठ प्रतिशत, वहीं अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के छात्रों के लिए ये जो न्यूनतम अंक है वो पचपन प्रतिशत है। नवीं और बारहवीं के शिक्षकों के लिए CTET शुरू करने की तैयारी। आने वाले समय में केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET के नियमों में बड़ा बदलाव देखने को मिल सकता है। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटी बहुत जल्द कक्षा नौवीं से बारहवीं के स्तर पर शिक्षकों की पात्रता के लिए CTET शुरू कर सकता है। वर्तमान में CTET के पेपर एक जो है कक्षा एक से पाँच के लिए और पेपर टू जो है कक्षा छः से आठवीं के स्तर का शिक्षक बनने के लिए होता है। आईआरएस केसांग वाई शेरपा ने कहा है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के विभिन्न स्तरों पर टी टेट को लागू करने की सिफारिश की है। ऐसे में एनसीटी माध्यमिक स्तर की कक्षा जो है नौ से बारह तक पर टी प्रस्ताव करने और उसे लागू करने की दिशा में काम कर रही है। उन्होंने यह बयान शिक्षक पात्रता परीक्षा पर एक दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन के दौरान दिया है। जी हाँ दोस्तों, अब जो है आने वाले समय में कक्षा नौ से बारहवीं तक के शिक्षक पर भी ये जो लागू होगा और टीईटी का प्रस्ताव रखने और उसे लागू करने की दिशा में कार्य कर रहा है। उन्होंने यह बयान शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी पर एक दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन के दौरान दिया है। क्रोम पे आ जाने हैं। क्रोम पे आने के बाद जो है वहाँ टाइप करना है C TET dot N I C dot in पर आने हैं। जैसे ही आप डालेंगे ओपन हो जाएगा, आपका मार्कशीट व्यू हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। तो ये था प्रोसेस कहा जाए कि मार्कशीट को डाउनलोड करने का। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये था बिग अपडेट इस वीडियो में कि CTET का परिणाम जो है, परीक्षा परिणाम जो है जारी। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं, ऑल पर क्लिक कर सकते हैं ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत। तो ये था प्रोसेस कहा जाए कि मार्कशीट को डाउनलोड करने का। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ये था बिग अपडेट इस वीडियो में कि CTET का परिणाम जो है, परीक्षा परिणाम जो है जारी हो चुका है, रिजल्ट जारी हो चुका है। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं, ऑल पर क्लिक कर सकते हैं ताकि सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।